गुड मॉर्णिंग स्टुडेंट आज हम लोग क्लास 8 के चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और हम लोग का नेक्स टॉपिक जो है वो है स्वैल रिसोर्सेज तो जैसे कि हम लोग जानते हैं स्वैल जो है वो अपरमुष्ट लेयर है अर्थ का जो सबसे उपर का जो लेयर होत मेल यह बिङसें और लिए गडिवींगोर डिढ के स्वैल का फॉर्मेशन में हैं स्वैब में हमुआस भी होता है जो अर्गिनिक मौति मैइट मेंटपोर्स होता है इससे पैदा होता है स्वैब ऊनगोंति हैं त् Letter होता है हीतता है जोying के साथ डिजॉल्व होता होगा डिक मेंटर आपी एक सब यह जश्याइल क rapping करता है ठीक है जैसे एक्सामपल ही कि आप नदी के किनारे का जो मिट्टी होता है ठीक है वह ज्यादा फटाइल होता है इनकम प्रिजन टू वह स्वैल जो प्लेटियू रिजन में पाया जाता है ठीक है वह ऐसे प्लेस टू प्लेस यह वैरी करता है जैसा कि हम लोग देखे कि नदी के किनारे से भी मतलब नदी के किना रहे हैं तो ज़्यादा फटाइल है दूर है तो कम फटाइल है उसी तरीके से और भी बहुत सारा फैक्टर से जैसा यहां पर चार फैक्टर को हम लोगों को पढ़ना है पैरेंट रॉक्ट क्लैमेट वेजिटेशन और टाइम यह चारों फैक्टर के ऊपर देखना है कि स्वा में कैसा मिनेरल है क्षटीर है उसका क्या कलर है क्रीमिकल प्रौपरीच्ज है क्या प्रीमेेड़ी है यह सब चीज सबस्क्राइब से पारेंट रॉक से डिसाइड होता है कि सबस्क्राइब होता है कि क्लामेट लो है लेश प्रेसिपिटेंट है यह सब चीज भी decide करता है soil के formation को clear to everyone आगे हम लोग बढ़ते time time is another important factor influencing soil formation soil formation में time भी बहुत importance रखता है कि soil जो बनने में लगबग हजारों साल लगता है और इस हजारों साल में soil का color जो है वो change होता है उसका properties जो है दिन बाद दिन time by time वो change होते रहते है ठीक है तो यह सब चीज decide करता ह है आपका soil का formation को लाश्ट है topography यह चौता है topography है इसको भी हम लोग जान लेते हैं तो topography का मतलब होता है physical features कौन कौन सा physical features effect कर रहा है उस soil के formation में the slope and steep